Hello friends, welcome to study news. Sher Shah Suri जिन्होंने सूर साम्राज्य की स्थापना की, इनका नाम शेर खां भी था और इनके बचपन का नाम फरीद खां था। शेर शाह सूरी ने अपने जीवन में अनेक महत्वपूर्ण कार्य संपन्न करवाए और कई प्रकार के निर्माण कार्य भी करवाए। इनके महत्वपूर्ण निर्माण कार्य में सड़कों का बनवाना, सराय, मंदिर, मस्जिद और कई मीनारें जो आज भी प्रसिद्ध हैं। तो जानेंगे शेर शाह सूरी के शासनकाल के बारे में और उनकी उपलब्धियों के बारे में। So let us start. Sher Shah Suri के जन्म तारीख और स्थान में इतिहासकारों के काफ़ी मतभेद हैं। कुछ इतिहासकारों ने इनका जन्म सन 1485 हरियाणा में और कुछ इतिहासकारों ने सन 1472 सासाराम बिहार में बताया है। इनका बचपन का नाम फरीद खां था और इनके पिता का नाम हसन खां था। शेर शाह सूरी भारत में जन्मे पठान थे जिन्होंने humayu को 1540 में हराकर उत्तर भारत में सूरी साम्राज्य की स्थापना की थी। शेर शाह सूरी ने पहले बाबर के लिए एक सैनिक के रूप में काम किया था और बाद में बाबर ने इन्हें सेनापति बनाया और फिर बिहार का राज्यपाल नियुक्त किया था। इनके महत्वपूर्ण युद्धों में चौसा और बिलग्राम का युद्ध महत्वपूर्ण है। बिलग्राम के युद्ध को ही कन्नौज का युद्ध कहते हैं। chausa ka yudh 1539 ईस्वी में और बिलग्राम का युद्ध 1540 ईस्वी में humayu और शेर शाह सूरी के बीच लड़ा गया था, जिसमें शेर शाह सूरी की जीत हुई थी। इस जीत के बाद शेर शाह सूरी दिल्ली की गद्दी पर बैठा था। चौसा युद्ध के पश्चात शेर खां ने शेर शाह की उपाधि धारण की और अपना राज्याभिषेक करवाया था। जिस समय शेर शाह सूरी दिल्ली के सिंहासन पर बैठे थे, उस समय उनके साम्राज्य की सीमाएं पश्चिम में कन्नौज से लेकर पूरब में असम की पहाड़ियों और चटगांव तथा उत्तर में हिमालय से लेकर दक्षिण में झारखंड की पहाड़ियाँ एवं बंगाल की खाड़ी तक फैली हुई थी। 1541 ईस्वी में शेरशाह ने गखरों को समाप्त करने के लिए एक युद्ध किया था। वह गखरों को इसलिए समाप्त करना चाहते थे क्योंकि ये मुगलों की सहायता करते थे। शेरशाह गखरों की जाति को समाप्त करने के लिए अपने लक्ष्य को पूरा नहीं कर सके, लेकिन फिर भी वह गखरों की शक्तियों को कम करने में अवश्य सफल रहे। शेरशाह ने अपनी उत्तरी पश्चिमी सीमा को सुरक्षित करने के लिए एक शक्तिशाली रोहतासगढ़ किले का निर्माण करवाया था। हैतब खां एवं ख्वास खां के प्रतिनिधित्व में शेरशाह ने यहाँ पर एक अफगान सैनिक टुकड़ियों को नियुक्त किया था। rohtashgarh kila बिहार के रोहतास जिले में स्थित है।
ये किला कैमूर पहाड़ी और सोन नदी के किनारे बना हुआ है। कलिंजर का युद्ध शेरशाह सूरी का अंतिम युद्ध था। कलिंजर का शासक कीरत सिंह था, जिसने शेरशाह सूरी के आदेश के विपरीत रीवा के महाराजा वीरभान सिंह बघेला को शरण दे रखी थी और इसी युद्ध के दौरान सन 1545 में शेरशाह सूरी की मृत्यु हो गई। शेरशाह सूरी की मृत्यु के बाद इनका मकबरा भारत के बिहार राज्य के सासाराम शहर में बनवाया गया। इस मकबरे के वास्तुकार मीर मोहम्मद अलीवार खान थे। इस मकबरे को लाल बलुए पत्थर से बनाया गया है और ये कृत्रिम झील के बीच में खड़ा है। इसे भारत के दूसरे ताजमहल के रूप में जाना जाता है। अब जानते हैं शेरशाह सूरी के प्रशासन के बारे में। शेरशाह सूरी ने 3 धातुओं के सिक्के बनवाए थे। इसमें सोने, चांदी और तांबे के सिक्के थे। उनके शासनकाल में कुल 23 टकसालें थीं। उन्होंने सिक्कों पर अपना नाम अरबी और देवनागरी लिपि में खुदवाया था। शेरशाह सूरी के शासन में पहला रुपया जारी हुआ था, जो आज Bharat, Pakistan, Nepal, Sri Lanka, Indonesia, Mauritius, Maldives, Seychelles में राष्ट्रीय मुद्रा के रूप में प्रयोग किए जाते हैं। ग्रैंड ट्रंक रोड का निर्माण, जो उस समय सड़क ए आजम या सड़क ए बादशाही के नाम से जाना जाता था, उसे भी शेरशाह सूरी द्वारा बनवाया गया था। यह रोड हावड़ा के पश्चिम में स्थित बांग्लादेश के चटगांव से प्रारंभ होता है और लाहौर से होते हुए अफगानिस्तान में काबुल तक जाता है। ये गंगा के किनारे बसे नगरों को पंजाब से जोड़ते हुए खैबर दर्रा को पार करते हुए अफगानिस्तान के केंद्र तक जाता है। शेरशाह सूरी ने इस रोड के किनारे राहगीरों के लिए सराय बनवाई थी और kosh minar और कई फलों के पेड़ भी लगवाए थे। kosh minar का प्रयोग शेरशाह सूरी के ज़माने में सड़कों को नियमित अंतराल तक चिन्हित करने के लिए किया जाता था। ग्रैंड ट्रंक रोड के किनारे हर कोस पर मीनारें बनवाई गई थीं। इनमें से कई मीनारें आज भी सुरक्षित हैं। डाक प्रणाली की व्यवस्था भी शेरशाह सूरी द्वारा शुरू की गई थी, जिसका इस्तेमाल व्यापारी भी करते थे। शेरशाह का शासन अत्यधिक केंद्रित था। संपूर्ण साम्राज्य को 47 सरकारों में बांट दिया गया था। शेरशाह की वित्त व्यवस्था के अंतर्गत सरकारी आय का सबसे बड़ा स्रोत जमीन पर लगने वाला कर था, जिसे लगान कहते थे। शेरशाह की लगान व्यवस्था रैयतवाड़ी व्यवस्था पर आधारित थी और स्थानीय आय, जिसे कई प्रकार से करों से एकत्र करते थे, उसे अबवास कहा जाता था। शेरशाह सूरी ने भूमि की माप के लिए 32 अंक वाला sikandri gajh और सन की डंडी का प्रयोग किया था। अब जानते हैं शेरशाह सूरी के शासनकाल में बने स्थापत्य कला के बारे में।
Sasaram में बना शेरशाह सूरी का मकबरा, जो नवीन शैली के प्रारंभ का द्योतक माना जाता है। इसके अतिरिक्त शेरशाह ने humayu द्वारा निर्मित दीन पनाह को तोड़वाकर उसके स्थान पर पुराने किले का निर्माण दिल्ली में करवाया था और किले के अंदर किला-ए कोहना मस्जिद भी बनवाया था। शेरशाह सूरी ने रोहतासगढ़ के दुर्ग एवं कन्नौज के स्थान पर शेरसुर नामक नगर बसाया था और 1541 ईस्वी में पाटलिपुत्र को पटना के नाम से पुनः स्थापित किया था। शेरशाह ने दिल्ली में लंगर की स्थापना की थी, जहां पर संभवतः 500 तोला सोना हर दिन व्यय किया जाता था। तो ये थी पूरी जानकारी शेरशाह सूरी के शासनकाल के बारे में। धन्यवाद।